Hello friends, welcome to TechersEmpire. आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करूंगा उत्तराखंड पेडागोजी, जो कि आपके पेपर में पूरे थर्टी मार्क्स कवर करती है और सेवेंटी मार्क्स का आपका जहां सब्जेक्ट आता है तो वहीं थर्टी मार्क्स आपकी पेडागोजी कवर करती है। इसका मतलब ये हुआ कि ये थर्टी मार्क्स आपको लाखों के सिलेक्शन से आगे ले जा लेंगे, लेकिन यही थर्टी मार्क्स आपको लाखों के सिलेक्शन के पीछे भी ले आएंगे अगर आपने इनको टॉपिक वाइज स्टडी नहीं किया है। उत्तराखंड का अगर मैं पिछले बार के पैटर्न की बात करूं, पेपर पैटर्न की बात, तो उसने पेडागोजी में एक भी क्वेश्चन सिलेबस के बाहर का नहीं पूछा है। तो चलिए आज मैं आपको बताऊंगा कि आज मैं कौन-कौन से टॉपिक कवर, कवर इसमें करने वाला हूं। पहला जो आपको टॉपिक दिख रहा होगा वो है आपका अधिगम वाला, जहाँ पे भी आपको अधिगम शब्द इसमें लिखा हुआ दिखाई दे रहा है उसी से रिलेटेड मैं आपको क्वेश्चन बताऊंगा, क्योंकि आपको पता है अधिगम शब्द अपने आप में बहुत ही वास्ट एरिया कवर करता है पेडागोजी में। तो आज मैं एक तो अधिगम वाले से क्वेश्चन लाऊंगा और जो दूसरा टॉपिक आपको दिया गया है वो है आपका आर टी दो हज़ार नौ। ये आर टी दो हज़ार नौ जो कि इसके लास्ट में दिया गया है, पिछली बार भी इससे एक क्वेश्चन बना था और इस बार भी हो सकता है भैया एक से दो क्वेश्चन इससे बनेंगे ही बनेंगे। तो चलिए बाकी का डिस्कस ना करते हुए मैं अब सीधे क्वेश्चंस की ओर बढ़ता हूँ। ध्यान रखिएगा क्वेश्चन आपके दो टाइप के होते हैं, एक तो होते हैं आपके अप्लाइड क्वेश्चन, दूसरा होते हैं आपके fact based question. Applied question में तो आपको अपनी सूझ का इस्तेमाल करना होता है, लेकिन जो फैक्ट बेस्ड, बेस्ड क्वेश्चन होते हैं वहाँ पर आप तुक्का नहीं मार सकते हैं, क्योंकि आपको पता होगा आपका एक अगर क्वेश्चन पेडागोजी में गलत होता है तो वो आपको बहुत से आगे या बहुत से पीछे ज़रूर आपको कर देगा, आगे तो आपको नहीं करेगा, क्योंकि आपको पता है एक क्वेश्चन आपको गलत होगा, एक तो आपका मार्क्स जाएगा ही, लेकिन उसमें पॉइंट टू फाइव भी आपके टोटल मार्क्स में माइनस हो जाएंगे। तो चलिए अब मैं बढ़ता हूँ सीधे स्लाइड की ओर। जो पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि अधिगम के व्यवहार सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। ऑप्शन है आपके पास कुर्ट लेविन, बांडुरा, जीन पियाजे, क्लार्क हल। आपको पता है कुर्ट लेविन जो कि मिलते जुलते हैं किससे, या जो कि समकालीन हैं किसके, गेस्टाल्टवादियों के। कुफ्का, वर्दिमर, इस तरीके के अगर आपने नाम सुने होंगे तो ये उन्हीं से संबंधित है। तो इसका तो व्यवहार सिद्धांत से कोई लेना देना है नहीं, क्योंकि वो तो किसकी बात करते हैं, परसेप्शन की, यानी वो आपकी गेस्टाल्टवादी हैं। नेक्स्ट आता है आपका बांडुरा, जो कि सोशल लर्निंग थ्योरी से जुड़े हैं, जिसको हम लोग सामाजिक अधिगम का सिद्धांत कहते हैं। तो सामाजिक अधिगम में आपका व्यवहार सिद्धांत का क्या मतलब? अगर हम बात करूं जीन पियाजे की, ये क्या है, एक संज्ञानवादी हैं, यानी ये संज्ञान की बात करते हैं। और इन्होंने चार प्रकार की जो स्टेजेस दी थी, pre operation stage, sensory motor stage, इसके साथ साथ कंक्रीट ऑपरेशन स्टेज और फॉर्मल ऑपरेशन स्टेज। अगर अब मैं बात करता हूँ लास्ट वाले ऑप्शन की जो हमारे पास बचता है वो है आपका क्लार्क हल। तो क्लार्क हल ही इसका सही आंसर होगा, यानी अधिगम के व्यवहार सिद्धांत के जनक कौन है, क्लार्क हल हैं। बढ़ता हूँ अब नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर टू की ओर। अधिगम की सफलता का मुख्य आधार किसे माना जाता है? ए है आपके पास दंड व आरोप को, पुरस्कार व प्रशंसा को, लक्ष्य प्राप्ति की उत्कृष्ट लक्ष्य प्राप्ति की उत्कृष्ट इच्छा को और अधिकारी बनने की इच्छा को। आपको पता है दंड का तो बात न ही एन सी एफ दो हज़ार पाँच करता है और न ही दो हज़ार नौ करता है। जो आपका आर टी दो हज़ार नौ है उसमें भी आपका दंड का कहीं से कहीं तक प्रावधान नहीं है, तो आप इसलिए ध्यान रखिएगा, थोड़ा तो आपको कॉमन सेंस लगाना पड़ेगा, तो ये भी इसका आंसर नहीं हो सकता। दूसरा आता है आपका पूरा पुरस्कार व प्रशंसा। पुरस्कार और प्रशंसा अगर अधिगम की सफलता का मुख्य आधार माना जाता तो आपको लगभग भैया रोज ही आपको पुरस्कार ही देने पड़ते विद्यार्थियों को, क्योंकि विद्यार्थी सफल होने की इच्छा तभी करता जब आप उसको पुरस्कार दिखाते।
जो इसमें तीसरी चीज़ है, वह है आपका लक्ष्य प्राप्त की उत्कृष्ट इच्छा। और जो चौथी चीज़ है, अधिकारी बनने की इच्छा। अधिकारी बनने की इच्छा अधिगम की सफलता का मुख्य आधार नहीं हो सकता, क्योंकि अधिगम का मतलब केवल पढ़ाई से ही नहीं होता। अधिगम का मतलब होता है जो चीज़ आप वातावरण से प्राप्त करते हैं। तो इसलिए अधिकारी बनने की इच्छा के लिए तो उसको पढ़ाई करनी पड़ेगी, और केवल पढ़ाई ही अधिगम नहीं है। इस आधार पर यह भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अब जो आपके पास बचता है ऑप्शन नंबर सौ, जो कि है आपके पास लक्ष्य प्राप्ति की उत्कृष्ट इच्छा, यही इसका सही आंसर होगा। आपको पता है कि अधिगम की जो सफलता का मुख्य आधार होता है, यानी अधिगम अगर वो वातावरण से भी कर रहा है, यानी अगर कोई बच्चा अगर कंप्यूटर के हार्डवेयर पार्ट को सुधारने की भी अगर वो कौशल ले रहा है तो वो भी एक तरीके से क्या है, अधिगम है। लेकिन वो भी उसमें सफल कब होगा, जब वो उसमें क्या देगा, अच्छी तरीके से ध्यान देगा, या उसको इस चीज़ की बहुत ही इच्छा होगी कि मैं इस काम को सीखूँगा तो मैं अच्छे पैसे कमाऊँगा। यही कारण होता है कि अधिगम की सफलता का जो मुख्य आधार बनता है। आपने देखा होगा जो नर्सरी और केजी के बच्चे होते हैं वो लोग पढ़ाई में मन नहीं लगा पाते हैं। उसका रीज़न क्या होता है, क्योंकि उनको लक्ष्य नहीं पता होता है कि हमने इस पढ़ाई का करना क्या है। वहीं अगर आप इलेवन ट्वेल्थ में आते हैं, या अभी जैसे आप एल टी की तैयारी कर रहे हैं, या आप किसी भी कॉम्पिटिटिव लेवल एग्जाम की तैयारी करते हैं, तब आप उनकी अपेक्षा नर्सरी या के जी वन या वन टू क्लास में पढ़ने वाले बच्चों की अपेक्षा अधिक ध्यान आप पढ़ाई में लगाते हैं, क्योंकि आपको पता होता है कि हमें लक्ष्य प्राप्त करना है, और वो लक्ष्य प्राप्ति की उत्कृष्ट इच्छा ही आपको अधिगम की सफलता दिलाती है और आपका एग्जाम भी निकल जाता है। बढ़ता हूँ मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है आपके सामने कि एक बालिका को साइकिल चलाना आता है, वह स्कूटी खरीदती है तो आसानी से स्कूटी चलाना सीख जाती है। यहाँ अधिगम का कौन सा स्थानांतरण है? स्थानांतरण का मतलब ये आपसे ट्रांसफॉर्मेशन की बात पूछ रहा है। क्या ये पार्श्विक ट्रांसफॉर्मेशन है, नकारात्मक ट्रांसफॉर्मेशन है, शून्य ट्रांसफॉर्मेशन है या सकारात्मक ट्रांसफॉर्मेशन है? आपको सकारात्मक ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब पता होगा, जब हमने एक चीज़ सीखी और वो अगर हमें दूसरी चीज़ को सीखने में मदद करती है तो वही क्या होता है आपका सकारात्मक ट्रांसफॉर्मेशन। शून्य का मतलब होता है आपने जो चीज़ सीखी उसका आपकी क्रिया से कोई मतलब नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपने पहाड़े सीखे लेकिन आप अगर जोड़ कर रहे हैं, यानी अगर आप प्लस माइनस कर रहे हैं, तो उसमें आपके पहाड़ों का, आपके टेबल्स का उतना रोल नहीं रहता है, तो ये क्या हो जाएगा आपका शून्य स्थानांतरण हो जाएगा। या अगर आपने पृथ्वी की गति पढ़ी है, आपको पृथ्वी के बारे में आपको भूगोल आपका काफ़ी अच्छा है, लेकिन क्या उसका केमिस्ट्री की रिएक्शन से कुछ लेना देना है? नहीं है, तो ये भी क्या हो जाएगा आपका शून्य स्थानांतरण हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे आपका नॉलेज का ट्रांसफॉर्मेशन नहीं हो पा रहा है। नकारात्मक स्थानांतरण में क्या होता है, जब आपका कोई भी नेगेटिव ट्रांसफॉर्मेशन नॉलेज का होता है, ठीक है, यानी आपके इसके रिजल्ट क्या आते हैं, नेगेटिव आते हैं। जो अ है इसमें वो है आपका पार्श्विक ट्रांसफॉर्मेशन। पार्श्विक ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब है कि अगर आपने, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपने पहाड़े सीखे, लेकिन वही पहाड़े सीख कर अगर आप बड़ी बड़ी कैलकुलेशंस को हल करते हैं तो वही क्या होता है आपका पार्श्विक स्थानांतरण होता है।
यानी आपने चीज़ तो छोटी सी सीखी थी, आपने क्या सीखा था? केवल पहाड़े आपने सीखे थे, यानी दो से लेके बीस तक आपने जो पहाड़े सीखे थे, लेकिन वही पहाड़े आपके काम आ रहे हैं चक्रवर्ती ब्याज के क्वेश्चंस को हल करने में, मूलधन गुणा दर गुणा समय वाले क्वेश्चंस को हल करने में, तो वही आपका क्या होगा? पार्श्विक स्थानांतरण होगा। तो वही आपसे क्वेश्चन में पूछ भी रहा है। क्वेश्चन में उसने कहा है कि एक बालिका को अगर साइकिल चलाना आता है और वो स्कूटी खरीदती है तो आसानी से स्कूटी चलाना सीख जाती है। यानी उसने पहले बैलेंस बनाना किसमें सीखा था? साइकिल में सीखा था, तो अब उसको स्कूटी चलाने में आसानी होगी। यानी उसका यहाँ जो उसने बैलेंस बनाना सीखा था वो उसके काम कहाँ आया? स्कूटी चलाने में। तो ये कौन सा होता है? पार्श्विक स्थानांतरण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपके सामने है, विष्णु को पढ़ाई करते समय नींद भगाने के लिए चाय पीता है, परंतु चाय पीकर वो गहरी नींद में सो जाता है। यहाँ अधिगम का स्थानांतरण है, पार्श्विक स्थानांतरण है, शून्य स्थानांतरण है, सकारात्मक स्थानांतरण है या नकारात्मक स्थानांतरण है। बाकी के तीन ऑप्शन मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किए हैं, लेकिन जो एक ऑप्शन मैंने अभी पीछे छोड़ा था वो था आपका नकारात्मक स्थानांतरण। अब ये नकारात्मक स्थानांतरण क्या होता है? जैसा आप क्वेश्चन में देख रहे होंगे कि विष्णु ने चाय पी क्यों थी? ताकि वो नींद भगा पाए और वो अपनी पढ़ाई कर पाए, लेकिन वो चाय पीकर फिर से गहरी नींद में सो जाता है। यानी जो चीज़ उसने करी थी क्या उसका पॉजिटिव इफेक्ट उस पर हुआ? नहीं हुआ, लेकिन उसका नेगेटिव इफेक्ट हो गया। तो ये क्या कहलाएगा आपका? नकारात्मक स्थानांतरण कहलाएगा। और किसका? अधिगम का नकारात्मक स्थानांतरण कहलाएगा, क्योंकि उसने चीज़ कुछ और करी थी लेकिन उसका नेगेटिव इफेक्ट उस पर पड़ गया और चाय पी के उसको फिर से क्या आ गई? नींद आ गई, जबकि उसको चाय पी के नींद नहीं आनी चाहिए थी। तो ये क्या होगा आपका? अधिगम का नकारात्मक स्थानांतरण होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने जो है वह है आपका क्रियात्मक अनुबंधन सिद्धांत किसकी देन माना जाता है? थॉर्नडाइक की, स्किनर की, पावलोव की या उपयुक्त सभी? इसका जो सही आंसर होगा, आपने एक नाम सुना होगा क्रिया प्रसूत अनुबंधन। अभी क्रिया प्रसूत अनुबंधन का मतलब क्या होता है? ये जो आपने क्रिया प्रसूत अनुबंधन का जो सिद्धांत पढ़ा था, क्रिया प्रसूत का मतलब होता है जन्म देना, यानी क्रिया के पश्चात, क्रिया के पश्चात जिस अनुबंधन का जन्म होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं आपका? क्रिया प्रसूत अनुबंधन कहते हैं। यानी क्रिया के द्वारा जिस आपके अनुबंधन का जन्म होगा, प्रसूत का मतलब होता है जन्म होना, यानी क्रिया के द्वारा जन्म होना किसका? अनुबंधन का, तो हम उसी को आपको क्या कहेंगे? क्रिया प्रसूत का सिद्धांत कहते हैं। और ये आपका किसने दिया था? स्किनर महोदय ने दिया था। तो जो इसका सही आंसर होगा वो क्या होगा आपका? स्किनर की। जो आपको क्वेश्चन में दिख रहा है कि क्रियात्मक अनुबंधन का सिद्धांत किसकी देन माना जाता है, तो ये जो क्रियात्मक अनुबंधन या आपका क्रिया प्रसूत अनुबंधन है वो दोनों एक ही चीज़ें हैं, तो इसलिए इसका सही आंसर होगा स्किनर। साथ ही मैं आपको बता दूं कि हमारा अभी एक ऑनलाइन कोर्स भी चल रहा है, seven zero six zero four two four one nine five, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है। आप इसमें व्हाट्सएप छोड़ के आप उसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि इसमें जो 15 डेज़ की आपकी क्लास होंगी उसमें आपको 300 MCQ मिलेंगे और उसके साथ साथ आपको एक्सप्लेनेशन भी टॉपिक का दिया जाएगा। लेकिन ये एक्सप्लेनेशन जो भी होगा वो उत्तराखंड L.T के सिलेबस के अकॉर्डिंग होगा, UKSSC के सिलेबस के अकॉर्डिंग होगा। इसमें बाहर का एक भी क्वेश्चन या एक भी टॉपिक आपको नहीं कराया जाएगा।
अभी जो इसकी फ़ीस है वो है मात्र टू हंड्रेड रुपीज़, जिसमें आपको फिफ्टीन डेज़ की क्लास होंगी वन मंथ में। तो चलिए अब मैं बढ़ता हूँ आगे की ओर और, मैं इसका पूरा डिटेलिंग आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी होगी, आप चाहें तो आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं। क्वेश्चन है आपके सामने कि गेस्टाल्ट का अर्थ है, ऑप्शन अ है आपके सामने कि व्यवहार के रूप में या परिवर्तन के रूप में या मशीनों के रूप में या सामग्री के रूप में। आपको पता है जो व्यवहार आदि बात करते हैं वो किसकी करते हैं, पार्ट टू होल की बात करते हैं, ठीक है। यानी एक इस तरीके का उन्होंने जो चित्र बनाया था, उनका कहना था कि अगर आप इसको ऐसे देखेंगे तो आपको एक गुलदस्ता जैसा लगेगा, लेकिन अगर आप इसको गौर से देखेंगे तो ये दो आदमियों के आपको चेहरे जैसे देखेंगे। तो इसलिए वो बात करते हैं समग्र रूप में। वो कहते हैं कि आपको किसी भी चीज़ को पूरा देखना चाहिए, यानी आपको पार्ट देख के उसका डिसाइड नहीं करना चाहिए। तो ये कहते हैं गेस्टाल्टवादी। अब मैं बढ़ता हूँ कुछ आर टी दो हज़ार नौ के क्वेश्चंस की ओर। पहला क्वेश्चन आपके सामने जो है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 को लागू करने का उद्देश्य था। ऑप्शन ए है आपके पास, शिक्षा का मूल अधिकार बनाने के लिए, शिक्षा को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए, भारत की साक्षरता दर बढ़ाने के लिए या निजी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए। आप इस वीडियो को पॉज करके पहले अपना आंसर आप कमेंट सेक्शन में देंगे। तो जो इसका सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए। शिक्षा को मूल अधिकार बनाने की बात आर टी दो हज़ार नौ के अधिनियम में नहीं, बल्कि वो कौन से संशोधन के तहत था, छियासीवें संविधान संशोधन के तहत। तो उसका आर टी दो हज़ार नौ के अधिनियम से कोई लेना देना भी नहीं है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी, यानी छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए। ये इसका क्या था, उद्देश्य था। किसकी बात हो रही थी, आर टी दो हज़ार नौ की बात हो रही थी। आपको पता होगा साथियों कि जो आर टी दो हज़ार नौ है उसमें आपकी सात धाराएँ हैं और उसमें आपके सात अध्याय हैं। सात क्या हैं इसमें, अध्याय हैं। और सात अध्याय के साथ साथ इसमें धाराएँ कितनी हैं, अड़तीस धाराएँ हैं। सात अध्याय के साथ साथ कितनी धाराएँ हैं, अड़तीस धाराएँ हैं। ये जो बेसिक से क्वेश्चन है यही UKSSSC आपसे पूछेगा। बस अब मैं बढ़ता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन को मैं कराऊँ तो इससे पहले आप इसको लाइक करना ना भूलें। ध्यान रखिएगा जो इस वीडियो का टारगेट रहता है वो रहता है मेरा हंड्रेड लाइक्स का और टेन शेयर्स का। जैसे ही दस शेयर और हंड्रेड लाइक का टारगेट पूरा होता है, मैं आपके सामने एक नई वीडियो UKSSC के सिलेबस के अनुसार ले आता हूँ। तो इसलिए आप ध्यान रखिएगा कि आप जितना लाइक करेंगे, आपका, आप जितना शेयर करेंगे तो उतनी जल्दी आपके सामने वीडियो आएगी। पिछली वीडियो में जैसे ही दस शेयर के टारगेट पूरे हुए तो मैं अभी एक आपके लिए वीडियो ला गया हूँ। तो इसलिए आप इस बात का ध्यान दीजिएगा कि आपके जैसे ही हंड्रेड लाइक्स होते हैं और टेन शेयर बहुत ज़रूरी हैं। आप ये ना सोचिएगा कि कोई दूसरा बंदा करेगा तब हमें फ़ायदा होगा। आप ये देखिएगा कि आपको क्वेश्चंस मिल जा रहे हैं आपके शेयर करने से, तो वो बहुत आप अपने आप में बड़ी बात है, क्योंकि ये आपको सिलेबस के ही अकॉर्डिंग मिल रहे हैं। सिलेबस से बाहर का मैं आपको कहीं से भी कोई भी उठा के नहीं दे दे रहा हूँ। तो चलिए अब मैं बढ़ता हूँ क्वेश्चन नंबर टू की ओर। टू है आपके सामने, राइट टू एजुकेशन 2009 देश में कब लागू हुआ था? एक अप्रैल 2010 को, एक अप्रैल 2009 को, एक जनवरी 2010 को। इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी एक अप्रैल 2010 को राइट टू एजुकेशन लागू हुआ था। कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में आप मुझे आर टी का फुल फॉर्म बताएंगे। आर टी का फुल फॉर्म कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताएंगे, मुझे आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। वीडियो को आप लाइक करना ना भूलें, मैं फिर से कह रहा हूँ। बढ़ता हूँ मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि आर टी ई दो नौ के बारे में कौन सा कथन असत्य है? कि असत्य है वाले क्वेश्चन इस बार आपसे पूछे जा सकते हैं। ऑप्शन आपके पास, यह अधिनियम लागू होते ही जम्मू कश्मीर राज्य में लागू नहीं हुआ था। ये बिल्कुल सही आंसर है इसका। वास्तव में उसमें जम्मू कश्मीर राज्य में लागू नहीं हुआ था। दूसरे आपके सामने, यह अधिनियम राष्ट्रीय ज्ञान आयोग की सिफारिश पर लाया गया था। ये भी इसका बिल्कुल सही आंसर है। ये अधिनियम वास्तव में राष्ट्रीय ज्ञान आयोग की सिफारिश पर लाया गया था। ये भी आपका एक शॉर्ट क्वेश्चन बन सकता है कि आर टी दो हज़ार नौ अधिनियम किस आयोग की सिफारिश पर लाया गया था। नेक्स्ट जो इसके सामने है वो है यह अधिनियम में छात्रों के अधिकारों के साथ साथ शिक्षकों, अभिभावकों और सरकार के दायित्व की भी निर्धारित किए गए हैं। ये भी इसका सही आंसर है, क्योंकि इसमें आपको शिक्षक के बारे में भी दिया गया है और अभिभावक के बारे में भी दिया गया है और साथ ही साथ सरकार के दायित्व के भी इसमें निर्धारित किए गए हैं। अब अगर मैं बढ़ूँ option number D, option number D आपसे कह रहा है कि यह अधिनियम छः से अठारह वर्ष तक के बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा का प्रावधान करता है। अभी आपको एक, एक मिनट के लिए ये आपको सही लग सकता है, लेकिन ये आंसर इसका क्या है, गलत है। और गलत क्यों है ये भी मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि ये गलत इसलिए है क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा है, छः से अठारह वर्ष, जबकि आर टी अधिनियम कितने से कितने वर्ष तक की बात करता है, छः से चौदह वर्ष तक की बात करता है। वो छः से अठारह वर्ष वो विशेष योग्यता वाले या जो आपके विशेष जो श्रेणी वाले बालक होते हैं उनके लिए आर टी अधिनियम बात करता है। लेकिन वैसे जो नॉर्मली जो उसकी निःशुल्क शिक्षा की बात करी गई है वो केवल चौदह वर्ष तक करी गई है, अठारह वर्ष तक नहीं करी गई है। तो जो इसका सही आंसर था वो था असत्य, इनमें से कौन सा कथन होगा, तो वो असत्य कौन सा कथन होगा, ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि आर टी अधिनियम ने छः से लेकर चौदह वर्ष तक की बात ही करी है। बढ़ता हूँ अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन में जाने से पहले मैं फिर से कह रहा हूँ जो ऑनलाइन कोर्स चल रहा है उसकी फ़ीस मात्र अभी टू हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है, जिसमें आपकी फिफ्टीन डेज़ की क्लासेस होंगी। वीडियो काफ़ी लंबी बन चुकी है, इसलिए मैं ये क्वेश्चन अब मैं आपके लिए छोड़ जा रहा हूँ। आपके इस क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में मुझे देना है और वीडियो कैसी लगी ये आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दस शेयर का टारगेट पूरा होने पर और हंड्रेड लाइक का टारगेट जैसे ही पूरा हो तो मैं आपके लिए नई वीडियो इसी रूप में लेके आऊँगा।